तो आपको एक gaming laptop चाहिए, आपका बजट है एट्टी थाउजेंड रुपीज और एट्टी थाउजेंड रुपीज आप तो वेस्ट नहीं कर सकते। आपको best of the best laptop चाहिए था जो कि रिसेंट अपडेटेड है, तो वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कौन से ऐसे लैपटॉप है जो आप लोग gaming कर सकते हो, साथ ही साथ जो ऑफिस टास्क भी कर सकते हो, साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप लोग एडिटिंग करना है, इंजीनियरिंग वर्क करना है, सारे टास्क कर पाओगे। और कौन सा किसके लिए सुटेबल है वो भी बताऊंगा। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Updates. अगर मेरा कंटेंट अच्छा लगे लाइक सब्सक्राइब बाद में, बट फर्स्ट चीज है टेलीग्राम ग्रुप जाके ज्वाइन करो, वहां पे अमेजिंग डील्स वगैरह शेयर करता हूं जो आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। दूसरी चीज, बात करना चाहते हो कुछ पर्सनली, कुछ सुझाव चाहिए आपको, एट the rate Som Vishwas मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, जाके डीएम करो, एक दो दिन में आपको रिप्लाई जरूर मिल जाएगा। तो चलिए अभी डायरेक्टली जो है यहाँ पे मेन क्राइटेरिया पे आगे बढ़ते हैं। तो एट्टी थाउजेंड रुपीज कुछ कम रकम तो नहीं है, आप उसको वेस्ट नहीं कर सकते। एक रॉन्ग डिसीजन जो है ना आपकी पैसे को जो है ना वैल्यूलेस बना सकता है, तो ये चीज ध्यान रखना, एडुकेटेड बनो and then consider a laptop. मैं कुछ कह रहा हूँ तो उसके लिए आपको नहीं लेना है, आपको पहले एडुकेटेड होना है, देन आप परचेस कर सकते हो। तो फर्स्ट चीज जो है यहाँ पे सीपीयू, सीपीयू देखो यार, यहाँ पे दो प्लेयर्स है, इंटेल है, एएमडी है। तो अगर एएमडी का लेना चाहते हो तो यहाँ पे आपके पास दो दो अलग अलग ऑप्शन है। एक तो Ryzen five fifty six hundred H है, एक Ryzen seven forty eight hundred H आपको मिल जाती है। बट एट्टी थाउजेंड से थोड़ा अगर ऊपर जाते हो ना तो यहाँ पे Ryzen seven की फिफ्टी एट हंड्रेड एच भी आप लोग को मिलती है, जहाँ पे आठ कोर सोलह थ्रेड मिलती है। तो ये तीन प्रोसेसर के बाहर कोई भी अलग प्रोसेसर नहीं लेना है। यहाँ पे Ryzen five forty six hundred H वगैरह बिल्कुल ही अवॉइड आपको करना है। तो यहाँ पे अगर इंटेल के प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को तीन प्रोसेसर मिल जाएगी। तो पहला जो है आई फाइव इलेवन टू हंड्रेड एच, इसको जो है डायरेक्टली इग्नोर करना है। यहाँ पे मिलता है आप लोगों को चार कोर और आठ थ्रेड, जो कि बहुत ही कम है इस प्राइस पॉइंट में। एटलीस्ट आप लोगों को छह कोर वाली लैपटॉप तो लेनी ही चाहिए। दूसरी प्रोसेसर जो है वो है आई फाइव इलेवन टू सिक्सटी एच। इस वाले प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर भी छह कोर बारह थ्रेड मिलती है, बट इससे भी एक बेटर प्रोसेसर है जो थोड़ा बहुत आप लोग को बेटर परफॉर्मेंस देगा। यहाँ पे पाँच छह परसेंट तक की आप लोग को अच्छी परफॉर्मेंस वहां पे देखने को मिल जाती है, जो कि है इलेवन फोर हंड्रेड एच। मेरी रिकमेंडेशन जो है यहाँ पे आप इलेवन फोर हंड्रेड एच प्रोसेसर के साथ ही जाओ, जो कि बेस्ट प्रोसेसर है, ये डायरेक्टली कंपीट कर सकता है विद Ryzen five fifty six hundred H। दूसरी चीज जो है वो है डिस्प्ले। डिस्प्ले देखो यार, ten eighty P full H D resolution वाली डिस्प्ले ही इस बजट के अंदर आप लोग को देखने को मिलेगी। हंड्रेड परसेंट एस भी बहुत कम लैपटॉप के अंदर मिलता है, जो भी मिलता है वो तो ग्रैब आपको करना ही चाहिए। अगर डिस्प्ले प्रायोरिटी है, आपको कलर एक्यूरेट काम करना है तो डिस्प्ले में वो चीज जरूर देखना। दूसरी चीज डिस्प्ले के अंदर जो है वो है रिफ्रेश रेट, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग गेम प्ले करना चाहते हो तो एटलीस्ट वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट होनी चाहिए, ताकि आप लोगों को स्मूथ फीलिंग मिले। अगर आप लोग हाई एफपीएस गेम्स वगैरह खेलते हो तो वो बहुत ही आसानी से उसके मॉनिटर के अंदर एंजॉय कर पाओगे। तीसरी चीज सबसे इंपॉर्टेंट वो है जीपीयू। जीपीयू की बात करें यहाँ पे एटलीस्ट आप आरटीएक्स थर्टी फिफ्टी लेने की कोशिश करना। अगर आपका बजट एट्टी थाउजेंड है, थर्टी फिफ्टी या फिर thirty fifty Ti, sixteen fifty eighty thousand में बिल्कुल ही नहीं लेना है, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। उसके बाद टीजीबी मैटर करता है, बट यहाँ पे जो जो लैपटॉप्स मैं बताऊंगा उसका बेटर टीजीबी आप लोग को मिलेगा और ये सारे बेस्ट ऑप्शन होने वाले हैं जो कि आप कंसीडर कर सकते हो। रैम की बात करें यहाँ पे सिक्सटीन जीबी की रैम होनी ही चाहिए under price bracket of eighty thousand.
ये याद रखना। एंड then HDD की बात करें तो एचडीडी हो ना हो बट एसएसडी तो 100 परसेंट होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि आपको मद्देनजर रखते हुए एक लैपटॉप कंसीडर करना चाहिए अंडर 80,000। तो चलिए अब डायरेक्टली लिस्ट देखते हैं फटाफट और वहां से आप लोग कंसीडर कर पाओगे। तो first laptop on the list is HP Victus 16। ये वाला लैपटॉप बहुत सही लैपटॉप है। यहाँ पे 16.1 इंच की आप लोग को full H D I P S anti glare display मिलती है, जिसके अंदर आप लोग को हंड्रेड परसेंट एस आर मिलती है। तो कलर एक्यूरेट काम के लिए बहुत बेहतरीन है। साथ ही साथ 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी आप लोगों को मिल जाती है। अलॉन्ग विद that यहाँ पे 7 मिली सेकेंड की आप लोग को रिस्पॉन्स टाइम भी मिलती है, तो आपको कोई भी डिस्प्ले रिगार्डिंग यहाँ पे इशू नहीं आने वाला। उसका प्रोसेसर की बात करते हैं तो प्रोसेसर यहाँ पे Ryzen 7 5800H मिलता है, आठ कोर सोलह थ्रेड का प्रोसेसर है। अलॉन्ग विद that सोलह जीबी की आप लोग को D D R four RAM मिलती है थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की, जहाँ पे एट इंटू टू कॉन्फ़िगरेशन की है तो डुअल चैनल की कॉन्फ़िगरेशन भी मिल जाएगी और यहाँ पे अप टू थर्टी टू जीबी तक आप अपग्रेड भी कर सकते हो। उसके बाद स्टोरेज ऑप्शन में यहाँ पे पाँच सौ बारह जीबी की P C I N V M E M dot two S S D मिलती है। अलॉन्ग विद that एक स्लॉट एक्स्ट्रा है जहां पे आप लोग अपग्रेड करना है तो वो भी आसानी से कर पाओगे। यहाँ पे आप लोग को विंडोज 11 देखने को मिलता है out of the box. Along with that आप लोग को ऑफिस 2019 भी मिल जाती है। उसके बाद जीपीयू की बात करें तो यहाँ पे आरटीएक्स 3050 मिलती है जो कि 75 वाट टीजीपी के साथ आप लोगों को देखने को मिलता है। Along with that battery status इसकी 70 वाट आवर की यहाँ पे बैटरी है, तो बैटरी लाइफ आप लोगों को डिसेंट मिलेगी। तो ये वाला जो मॉडल है इसके अंदर आप लोग को बहुत ही बेहतरीन सा डिस्प्ले, साथ ही साथ इसकी जो थर्मल है as compare to older models, older models मतलब उसका जो लोअर मॉडल है उससे बेटर आप लोगों को कूलिंग सिस्टम इसके अंदर देखने को मिलती है। हाँ, एक इशू है, इसका जो डिस्प्ले का हिंज है वो थोड़ा वोबल करता है, वो चीज़ आप लोग देख लेना। अगर लेना है तो ये देख सकते हो, डिस्प्ले वाइज अच्छा है और परफॉर्मेंस वाइज आप लोग को अच्छा मिलेगा, ब्रांड अच्छा है, तो अगर आप लोग कंसीडर करना चाहते हो तो ये 80,000 के अंदर एक अच्छा ऑप्शन है टू गो विथ। नेक्स्ट जो है डेल वालों के लिए, डेल की लैपटॉप्स की डिमांड बहुत ज़्यादा हाई है। सब लोग पूछते हैं डेल की लैपटॉप, डेल की लैपटॉप। अभी नई जो आ रही है डेल की लैपटॉप वो लगभग 86,000 के आसपास आप लोगों को मिलेगा। तो अंडर 80,000 कौन सा लैपटॉप है तो देखो, अगर बजट एक्सीड कर सकते हो तो आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन के साथ भी आप जा सकते हो अगर जाना है। नीचे उसका लिंक तो जरूर मिलेगा, वहां से जाके आप लोग कंसिडर कर सकते हो if you can exceed your budget. But अभी 80,000 के अंदर कौन सा लैपटॉप है तो फर्स्ट है Dell G fifteen double five double one. ये आता है इंटेल की I five eleven four hundred H processor के साथ, जहां पे छह कोर और बारह थ्रेड्स मिल जाती है। अलॉन्ग विद that यहाँ पे सोलह जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम है, एट इंटू एट कॉन्फ़िगरेशन में है, तो डुअल चैनल का फायदा आपको मिल जाएगा। अप टू थर्टी टू जीबी तक आप इसको जो एक्सपांड करना है वो भी कर सकते हो। और यहाँ पे फाइव ट्वेल्व जीबी की आप लोग को एस एस डी भी मिलती है और एक एक्सपांशन स्लॉट जो है एक्स्ट्रा मिल जाता है, जिसके अंदर आप चाहे तो एस एस डी डालना है डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे जीपीयू की बात करें तो यहाँ पे आरटीएक्स की थर्टी फिफ्टी टी आई मिलती है, फोर जीबी की जी डी डी आर सिक्स की यहाँ पे Graphics मिल जाएगी और इसका टीजीपी जो है 80 वाट प्लस 10 वाट डायनेमिक बूस्ट, तो टोटल आप लोगों को 90 वाट की टीजीपी के साथ ये वाला जीपीयू देखने को मिलता है, जो कि परफॉर्मेंस के मामले में बहुत सही काम करने वाला है।
अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे बैटरी लाइफ की बात करें तो 56 वाट आवर की बैटरी लाइफ है। विंडोज़ 11 प्लस एमएस ऑफिस भी इसके अंदर देखने को मिलता है और यहाँ पे वाईफाई 6 वगैरह नया कनेक्टिविटी आप लोग को मिल जाता है, तो उस पर भी कोई भी आप लोग को दिक्कत नहीं आएगा। इसका प्राइस लगभग 80 टू 81 के आसपास फ्लक्चुएट करता है, तो ये वाला लैपटॉप देख सकते हो। अगर gaming के लिए लेना चाहते हो तो ये लैपटॉप बहुत सही हो सकता है फ्रॉम डेल। नेक्स्ट जो है वो है डेल G15 जो कि डबल फाइव वन फाइव है। ये राइजन वाला वेरिएंट है जहां पे आप लोगों को राइजन फाइव फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच मिलता है, छह कोर बारह थ्रेड का सीपीयू है। साथ साथ यहाँ पे सोलह जीबी की रैम आपको मिल जाती है, D D R four thirty two hundred megahertz as usual. और यहाँ पर भी आप लोग को एट इंटू टू कॉन्फ़िगरेशन के साथ मिलता है, up to thirty two GB तक अपग्रेड कर सकते हो। और यहाँ पे आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी मिलती है जो कि चार जीबी की यहाँ पे Graphics है जो कि आता है एट्टी वाट टी जी बी के साथ। और यहाँ पे आप लोगों को फाइव ट्वेल्व जीबी की N V M E S S D मिल जाती है और इसको अपग्रेड करने के लिए एडिशनल स्लॉट भी है, तो सोने पे सुहागा आप इसको आसानी से अपग्रेड कर सकते हो। और Windows 11 plus M S Office इसके अंदर भी देखने को आपको मिल जाता है। तो डेल जी फिफ्टीन की अगर डिस्प्ले की बात करते हैं तो दोनों इंटेल और जो AMD का वर्जन है उसके अंदर आप लोगों को 15.6 इंच की full H D W V A anti glare display मिलती है, जिसका रिफ्रेश रेट आप लोगों को वन ट्वेंटी हर्ट्ज देखने को मिलता है। तो अगर आप लोग को यहाँ पे एंजॉय करना है गेम्स वगैरह तो ये डिस्प्ले आपको निराश नहीं करेगा, बट कलर एक्यूरेट डिस्प्ले आपको नहीं मिलता है, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखें। तो अभी क्वेश्चन आ सकता है इंटेल ले या AMD ले, तो देखो यार दोनों में आप लोगों को छह कोर और बारह थ्रेड्स देखने को मिलती है। इलेवन फोर हंड्रेड एच में भी सेम और जो राइजन फाइव फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच है उसके अंदर भी same. But multi core performance की बात करते हैं ना, तो यहाँ पे जो बाजी मार जाता है AMD और जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस है उसके अंदर जो है इंटेल बाजी मार जाता है। तो अगर आपका काम सिर्फ और सिर्फ gaming है तो मैं कहूँगा डेल का इंटेल वर्जन लो, वहाँ पे आप लोगों को थर्टी फिफ्टी टी आई मिलती है, जिसकी मदद से आपको कई हद तक जो एफ पी एस गेम देखने को मिलेगा। और अगर आप ऑलराउंडर काम करते हो तो राइजन फाइव फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच के साथ जाओ, वहाँ पे आप लोगों को बेटर परफॉर्मेंस भी मिलेगा, gaming एक्सपीरियंस भी आप अच्छी खासी वहां से उठा पाओगे। तो दोनों के दोनों लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे और एक लैपटॉप आता है जो कि डेल की तरफ से है, डेल जी फिफ्टीन है, इंटेल का ही वर्जन है। यहाँ पे आप लोगों को सिर्फ प्रोसेसर अलग देखने को मिलता है जो कि इलेवन ट्वेल्व सिक्सटी एच, तो ये कंसीडर कर सकते हो। बट अगर आप लोगों को इलेवन फोर हंड्रेड एच मिल रहा है तो उसके साथ जाना, वो आप लोग को थोड़ी बहुत तो बेटर परफॉर्मेंस दे देगा। उसके बाद लेनोवो की अगर बात करते हैं तो लेनोवो के अंदर ऑप्शन है लेनोवो आइडियापैड gaming 3 जो आप कंसीडर कर सकते हो, बट गलती मत करना, यहाँ पे आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी और आई फाइव का वेरिएंट बिल्कुल ही नहीं लेना है। यहाँ पे देखो आपको सिर्फ और सिर्फ चार कोर का प्रोसेसर देखने को मिलता है, ये चीज आप लोग ध्यान रखना। नेक्स्ट चीज, अगर लेना है आइडियापैड gaming 3 तो राइजन का वेरिएंट लो, यहाँ पे राइजन सेवन की फिफ्टी एट हंड्रेड एच आपको मिल जाएगी और यहाँ पे इसके साथ आप लोगों को 85 वाट टीजीबी वाली आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी देखने को मिलती है। इसका प्राइस 83 तक जो है एक्सटेंड हो सकता है, तो अगर आपका बजट अलाउ करता है तो ये एक अच्छा लैपटॉप है। कार्ड डिस्काउंट लगा के अगर 80,000 में मिलता है तो ग्रैब दिस, आपको जो है बेटर डील मिल सकता है। तो अगर लेनोवो का ही लैपटॉप लेना है तो एक बार लेने से पहले आप डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट जो है लेनोवो की वहां पे विजिट करके जरूर देखना। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप वहां से जाके देख सकते हो। वहां पे स्पेशल एक प्रोमो कोड होता है जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, वो अप्लाई करते हो तो मैक्सिमम 5000 से लेकर थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड तक आप लोग को डिस्काउंट देखने को मिल सकते हैं इन एवरी लैपटॉप। अगर सिमिलर लैपटॉप आपको वहाँ पे मिल रहा है विद डिस्काउंट, आप वहाँ से ही आपको लेना चाहिए ताकि आप लोग को अच्छी खासी डील वहाँ पे मिल पाए। तो ये लैपटॉप जरूर चेकआउट करना, नीचे लिंक दे दूंगा, अगर वो ऑफर अप्लाई हो जाता है तो आपको डिस्काउंट में ये वाला laptop under 80000 ही आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर वहाँ पे प्राइस कम नहीं होता है तो अमेजोन से ऑब्वियसली आप लोग कंसीडर कर सकते हो, जो भी प्राइसिंग होगा उस प्राइसिंग में आपको मिल जाएगा। कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगा के ऑफर्स वगैरह अवेल आप आसानी से कर पाओगे। नेक्स्ट जो लैपटॉप है ये बहुत फेमस लैपटॉप है फ्रॉम आसूस, और ये है आसूस की तरफ से ASUS TUF F15। ये इंटेल की प्रोसेसर के साथ आता है, eleven four hundred H processor, i five का वर्जन है। और यहाँ पे आप लोगों को छह कोर बारह थ्रेड मिलती है। और यहाँ पे जीपीयू की बात करें RTX 3050 Ti आपको मिलेगी, 60 वाट प्लस 15 वाट की टीजीपी के साथ तो टोटल आप लोगों को मैक्स टीजीपी 75 वाट की टीजीपी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, जो कि आप लोगों को बेटर परफॉर्मेंस दे देगा। अगर आप लोग gaming वगैरह करते हो तो आपको कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाला। सोलह जीबी की यहाँ पे आप लोगों को रैम मिलती है, फाइव ट्वेल्व जीबी की एस एस डी मिलती है, अलॉन्ग विद एडिशनल स्लॉट है जहाँ पे आसानी से आप इसको अपग्रेड करना है कर सकते हो। और यहाँ पे अगर बैटरी की बात करें तो ये 90 वाट आवर की बैटरी के साथ आता है, जो लगभग आप लोग को 3.5 आवर्स तक बैटरी लाइफ प्रोवाइड कर देगा। डिस्प्ले की बात करें 15.6 इंच के फुल एचडी आईपीएस लेवल की डिस्प्ले है, 45% एनटीएससी के साथ आता है। यहाँ पे कोई भी आप लोग को 100% एसआरजीबी वगैरह नहीं मिलता है, तो एक डिसेंट सा डिस्प्ले है। अगर आप लोग को यहाँ पे gaming वगैरह करना है तो आसानी से वो भी कर पाओगे। तो ये एक अच्छा लैपटॉप है अगर आप लोग को gaming करना है, आसूस का ही लैपटॉप चाहिए था तो ये एक डील है टू ग्रैब। तो नेक्स्ट जो लैपटॉप है वो है आसूस की तरफ से ASUS TUF A15। अगर आप लोग वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो ना तो कोई भी लैपटॉप लो तो यहाँ पे डायरेक्टली आप Ryzen 7 ही चूज करना। चाहे आप ये लैपटॉप ले रहे हो, अलग लैपटॉप ले रहे हो, तो Ryzen 7 5800H या फिर 4800H, वहाँ पे जो है ना आपको 6 कोर नहीं, यहाँ पे 8 कोर और 16 थ्रेड्स मिलती है, जिसकी मदद से मल्टी कोर परफॉर्मेंस बहुत सही मिलता है और वीडियो एडिटिंग में बहुत ज़्यादा फायदा आपको दे देगा। अलॉन्ग विद दैट 3050 की Graphics मिलती है। तो ये लैपटॉप जो है ASUS TUF A15, इसके अंदर आप लोगों को Ryzen 7 4800H मिलता है। एक जनरेशन पुराना है पर इसका प्राइस आपको 75,000 में अभी देखने को मिल रहा है। उससे भी कम ऑफर्स वगैरह लगाओगे तो उससे भी कम में मिल सकता है। यहाँ पे जो है ना RTX 3050 देखने को मिलती है, 75 वाट TGP के साथ आता है। और साथ ही साथ यहाँ पर रैम की बात करें, एट जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम है, बट यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये आपके पास है तो यहाँ पे आप आसानी से जो एक रैम लगा के इसको अपग्रेड करना है कर सकते हो। तो ये एक ऑप्शन है अंडर 75,000 अगर आपका बजट था तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है टू गो विथ। अगर आपको gaming भी करना है साथ ही साथ आपको एक वीडियो एडिटिंग करने के लिए लैपटॉप चाहिए था तो वो देख सकते हो। बट एक और चीज़ है कि यहाँ पे डिस्प्ले जो है कलर एक्यूरेट नहीं है, 45% NTSC जो normal ASUS TUF A15 F15 के अंदर मिलता है वही सेम डिस्प्ले आपको मिलेगा, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ है। तो gaming में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा, बट कलर एक्यूरेट प्रोजेक्ट्स के लिए ये थोड़ा आपको दिक्कत दे सकता है। तो अगर ये लैपटॉप कंसीडर करना चाहते हो तो नीचे बेस्ट बाय लिंक है, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट दो ऑल्टरनेटिव ऑप्शन मैं आप लोगों को बताता हूँ जो कि आप कंसीडर करना है तो कर सकते हो। अगर आप बजट एक्सीड करते हो अप टू 85,000 तो डेल G15 का जरूर वर्जन चेकआउट करना, जो कि इंटेल की तरफ से इंटेल ट्वेल्थ जनरेशन के साथ आने वाला लैपटॉप है। फीचर्स बहुत अच्छी मिल जाएगी, D D R फाइव की रैम मिलेगी वहाँ पे, ट्वेल्व जनरेशन का नया प्रोसेसर मिल जाएगा, R T X thirty fifty भी आप लोगों को वहाँ पे मिलेगी और यहाँ पे थर्मल इंप्रूवमेंट भी वहाँ पे देखने को मिलेगा। तो बजट एक्सीड कर सकते हो तो do check that laptop out. और साथ ही साथ नंबर टू ऑप्शन जो है वो एसर नाइट्रो फाइव जो कि Ryzen seven fifty eight hundred H के साथ आता है। ये लगभग आप लोगों को 80 टू 82,000 के बीच में देखने को मिलता है, कभी कभार अंडर 80,000 में मिलता है, जो कि मुझे बताना था, मैंने आप लोगों को बता दिया। जहाँ पे सोलह जीबी की रैम मिलती है, R T X thirty fifty T I देखने को मिलती है और कॉम्बो स्टोरेज है one T B plus two fifty G B S S D का, जो कि आप लोग एंजॉय कर सकते हो। स्टोरेज के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं है। और ये लैपटॉप जो है ना आपको कभी कभार डील में देखने को मिलता है, तो अगर आपको ये एट्टी थाउजेंड में मिल रहा है तो झटपट ये ग्रैब आप कर सकते हो। यहाँ पर डिस्प्ले कोई खास नहीं है, यहाँ पर भी 15.6 इंच के full H D I P S anti glare display मिल जाती है, जिसका रिफ्रेश रेट 144 हर्ट्ज के साथ आपको देखने को मिल जाता है। तो gaming के लिए लेना चाहते हो, वीडियो एडिटिंग के लिए लेना चाहते हो, तो ये लैपटॉप आप कंसिडर कर सकते हो फ्रॉम एसर, जो कि एक अच्छा पिक होगा। तो अभी फाइनल क्वेश्चन है कि कौन सा लैपटॉप मैं लेता अगर मेरे पास एट्टी थाउजेंड होता। तो फर्स्ट मैं कंसिडर करता HP Victus, जहाँ पे मुझे hundred percent S R G B मिल जाता, जिसकी मुझे नीड है। मैं वीडियो एडिटिंग का काम करता हूँ तो यहाँ पे कलर एक्यूरेट मेरी नीड है, तो वो मैं कंसीडर करता। और कभी कभार गेम खेलना है तो वो भी मैं आसानी से वहां पे कर सकता था। बट यहाँ पे अगर सिर्फ gaming की बात करते हो तो यहाँ पे डेल की तरफ से जो लैपटॉप है डेल जी फिफ्टीन वो कंसिडरेबल है, जहाँ पे थर्टी फिफ्टी टी आई के साथ आप लोग को जीपीयू देखने को मिल जाता है, तो वो एक ऑप्शन आपको फॉर gaming मैं कंसीडर करूंगा। उसके बाद और एक लैपटॉप है जो कि बहुत ही अंडररेटेड है और लोग सोचते हैं कि ये लैपटॉप नहीं लेना चाहिए, बट ये भी लैपटॉप एक अच्छा लैपटॉप है जो कि आसूस की तरफ से ASUS TUF F15, जो कि आई फाइव इलेवन फोर हंड्रेड एच के साथ आता है। यहाँ पे R T X thirty fifty T I मिल जाती है। तो अगर ये लैपटॉप भी कंसिडर करते हो फॉर gaming तो ये भी आप लोग को अच्छा परफॉर्मेंस दे देगा। तो आपको कोई भी ब्रांड स्पेसिफिक लैपटॉप चाहिए तो आप खुद सिलेक्ट कर लेना, बट मेरी रिकमेंडेशन मैंने आप लोग को बता दी। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना और नीचे बेस्ट बाय लिंक है वहां से जाके आप परचेस करना है कर सकते हो। तो मिलते किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.